सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम। तो फाइनली दोस्तों ITBP में किचन सर्विस की भर्ती आ गई, फुल नोटिस जारी कर दिया गया है, ऑनलाइन अप्लाई शुरू हो गया। तो क्या दोस्तों ऑनलाइन अप्लाई करते समय कौन कौन सा सर्टिफिकेट लग रहा है? एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो NSQF Leval 1 क्या ऑनलाइन अप्लाई करते समय लग रहा है या नहीं लग रहा है? आइए इस वीडियो में एक एक चीज जानते हैं। लंबाई क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, सारी चीजें और सर्टिफिकेट, कोई भी सर्टिफिकेट हो कब का बना होना चाहिए, नोटिस में क्या क्या लिखा है, सारी चीजें इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। तो दोस्तों बता दें यहाँ पर पोस्ट की जो संख्या है वह कितनी है, 819 यहाँ पर पोस्ट की संख्या है। महिला पुरुष दोनों अप्लाई कर सकते हैं। लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है। समझ गए दोस्तों, आप लोगों को बता दें यहाँ पर टेंथ पास बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। समझ गए दोस्तों, टेंथ पास बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। उम्र की बात करें तो 18 से लेकर 25 साल के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी को यहाँ पर 3 साल का छूट मिला है, एससी एसटी को यहाँ पर 5 साल का आपको छूट मिला है। समझ गए दोस्तों। तो यहाँ पर आइए देखिए, ये नोटिस है और ये फुल नोटिस यहाँ पर जारी कर दिया गया है। देखिए किचन सर्विस 800, टोटल 819 वैकेंसी है। आप लोगों ने कई बार ये नोटिस देखा होगा। और यहाँ पर आप लोग देख लीजिए मेल के लिए, फीमेल के लिए देख लीजिए total U R, S C, S T, O B C, E W S total भर्ती 819 है ऑल इंडिया। लिंक एक्टिवेट हो गया है। अब यहाँ पर आइए देखिए लंबाई की यदि हम लोग इस भर्ती में बात करें लंबाई कितनी लगेगी, तो दोस्तों जैसा कि हमने आप लोगों को पहले ही वीडियो बनाकर बता दिया था कि लंबाई कितनी लगेगी, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। देखिए लंबाई यहाँ पर एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, OBC, SC, EWS, UR एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर लगेगा। समझ गए, जनरल को, ओबीसी को, एससी को एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, महिला, ओबीसी, एससी, ईडब्ल्यूएस, जनरल कितना लगेगा, एक सौ पचपन सेंटीमीटर। समझ गए, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, एक सौ सत्तर सेंटीमीटर लंबाई नहीं लगेगी, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर लंबाई पुरुष कैंडिडेट, महिला कैंडिडेट एक सौ पचपन। और देखिए चेस्ट जो है 75 से 80 सेंटीमीटर लगने वाला है पुरुष कैंडिडेट को। आप लोग यहाँ पर देख लीजिए, काफी सारे स्टूडेंट थे जिनका क्वेश्चन था कि अरे यार लंबाई कहीं ज्यादा न हो जाए 170 सेंटीमीटर, तो नहीं दोस्तों, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर ऑल इंडिया अभ्यर्थियों को लगने वाला है, महिला को 155 सेंटीमीटर लंबाई लगने वाली है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट देख लीजिए इस भर्ती में जब आप अप्लाई कीजिएगा तो दोस्तों इस भर्ती में पहले आप लोगों को क्या होगा, तो देख लीजिए पहले फिजिकल होगा। समझ गए दोस्तों, पहले आप लोगों का यहाँ पर फिजिकल होने वाला है। इस भर्ती में क्या होने वाला है, तो पहले दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर फिजिकल होने वाला है, जिसमें देख लीजिए 1600 मीटर आप लोगों का रेस होने वाला है। कितना, 1600 मीटर आप लोगों का रेस होने वाला है 7 मिनट 30 सेकेंड में।
किचन मैन में, समझ गए। ग्यारह फीट लॉन्ग जंप होगा तीन चांस में, साढ़े तीन फीट हाई जंप होगा तीन चांस में, समझ गए दोस्तों। तो इस भर्ती में फिजिकल में रनिंग होगा, लॉन्ग जंप होगा, हाई जंप होगा, समझ गए दोस्तों। इसके बाद 800 मीटर रेस होगा महिला को चार मिनट पैंतालीस सेकेंड में और 9 फीट लॉन्ग जंप होगा तीन चांस में, समझ गए दोस्तों। 9 फीट लॉन्ग जंप होगा तीन चांस में महिला कैंडिडेट को। इसके बाद दोस्तों इस भर्ती में आप लोगों की एग्जाम होने वाला है, एग्जाम 50 मार्क का होगा, समझ गए दोस्तों। एग्जाम जो है 50 मार्क का होने वाला है, समझ गए। एग्जाम केवल 50 मार्क का होगा, जिसमें हिंदी पूछा जाएगा, रीजनिंग पूछा जाएगा, मैथ पूछा जाएगा, जीके पूछा जाएगा, समझ गए दोस्तों। तो आप लोगों को हम क्लास भी तैयारी करवा देंगे बिल्कुल फ्री में, कहीं पर अपना बैच नहीं खरीदना है, कहीं पर अपना पैसा बर्बाद नहीं करना है, समझ गए दोस्तों। यहां पर देख लीजिए, अब यहां पर दोस्तों बात करते हैं डॉक्यूमेंट का। तो देख लीजिए दोस्तों, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में देखिए लिखा हुआ है, जब दोस्तों आप फिजिकल क्वालिफाई कर लीजिएगा, एग्जाम क्वालिफाई कर लीजिएगा, तब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। ट्रेड टेस्ट इस भर्ती में नहीं होगा। देख लीजिए यहां पर बताया गया है एजुकेशनल सर्टिफिकेट, कोर्स सर्टिफिकेट, समझ गए दोस्तों। तो एजुकेशनल टेंथ का मार्कशीट, और यहां पर देखिए डेट ऑफ बर्थ जो टेंथ का मार्कशीट है, और professional experience certificate if any. तो दोस्तों आप लोगों को यहां पर इस भर्ती में NSQF Leval 1 एनएसडीसी से मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थान से, आपका ट्रेनिंग संस्थान से आपका सर्टिफिकेट मांगा गया है। तो दोस्तों यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने संस्थान के बारे में बोलते हैं कि मैं इतने बच्चों को करा रहा हूं, मैं ये करा रहा हूं, मैं वो करा रहा हूं। दोस्तों जो ओरिजिनल ट्रेनिंग संस्थान है उनको प्रचार करने की, उनको ऐड करने की कोई जरूरत नहीं है। बच्चे खुद ब खुद वहां पहुंच रहे हैं। जो यूट्यूब पर बार बार वीडियो बनाते हैं, मेरे पास बनवाओ, मैंने इतने बच्चों को करवा दिया, मेरा संस्थान ये है, ये है, वो है, इन सब लोगों से बच के रहिएगा, लंबा फ्रॉड आपके पास हो जाएगा, जैसे बीएसएफ में हुआ था, समझ गए दोस्तों। तो यहां पर देखिए जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो आपका दसवीं का मार्कशीट चेक होगा, प्रोफेशनल आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट चेक होगा, एस सी एस टी जो आप जो भी कास्ट है वह आपका सर्टिफिकेट होगा, और देख लीजिए वैलिड 2023 और 2024 का सर्टिफिकेट होना चाहिए। और यहां पर बता दिया गया है कि कोई भी सर्टिफिकेट है जो आपका एस सी एस टी सर्टिफिकेट है, कास्ट सर्टिफिकेट है, ये देखिए फर्स्ट अक्टूबर 2024, समझ गए, बिफोर द क्लोजिंग डेट, मतलब क्लोजिंग डेट से पहले का होना चाहिए, 1 अक्टूबर 2024 से पहले का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए। देख लीजिए यहां पर दिया गया है बिफोर ऑब्टेन्ड, समझ गए, क्रिमिनल लेयर स्टेटस फॉर बता दिया आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है S C S T OBC जो भी आपका कास्ट सर्टिफिकेट यदि आप बनवाए नहीं बनवाए हैं 2023-2024 का लगेगा, समझ गए। तो ये एक अक्टूबर 2024 का होना चाहिए। समझ गए दोस्तों, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो सारी चीजें हैं। और दोस्तों आप लोगों को बता दें कि सबसे जरूरी यहाँ पर है NSQF Leval 1। क्या ऑनलाइन अप्लाई करते समय NSQF Leval 1 Certificate लग रहा है या नहीं लग रहा है? तो दोस्तों हम आप लोगों की एक चीज बता दें, अभी जो ऑनलाइन अप्लाई हो रहा है कुक में, कुक में दोस्तों बता दें आप लोगों को, दोस्तों यहाँ पर NSQF Leval 1 Certificate अभी अपलोड नहीं मांगा जा रहा है। समझ गए दोस्तों, अभी अपलोड नहीं मांगा जा रहा है, केवल ये बोला जा रहा है आप जब एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आइएगा तो वहां पर tenth marksheet, tenth matriculation plus NSQF Leval 1 choose करना पड़ता है। समझ गए दोस्तों, जब आप यहाँ पर आइएगा, समझ गए, तो आपको यहाँ पर चूज करना पड़ेगा। मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा देता हूँ, एक मिनट देख लीजिए। यहाँ पर ये ऑप्शन, ये जो गलती आप लोग बिल्कुल भी मत कीजिएगा। समझ गए दोस्तों, जो मैं आप लोगों को अभी दिखा रहा हूँ, एक मिनट यहाँ पर मैं आप लोगों को अभी एक मिनट में दिखा रहा हूँ। ये जो गलती है आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं करना है। जितने भी स्टूडेंट हैं, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के समय जो आपसे यहाँ पर मांगा जाएगा, समझ गए दोस्तों, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के समय जो आपसे वो मांगा जाएगा वो जो है ये आप लोगों को अभी देख लीजिए, मैं आप लोगों को एक मिनट में दिखा दूं। यहाँ पर ये ध्यान से, तब तक चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। और जिस भी स्टूडेंट को NSQF Leval 1 हमारे द्वारा आपको बनवाना है, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते। देखिए यहाँ पर मांगा जा रहा है, देखिए यहाँ पर मांगा जा रहा है मैट्रिकुलेशन 10 पास और किसी भी यूनिवर्सिटी NSQF Leval 1। समझ गए दोस्तों, यहाँ पर देखिए मांगा जा रहा है। जैसे आप यहाँ पर दीजिएगा तो यहाँ से आपसे इंस्टीट्यूट का नाम मांगा जाएगा कि आप NSQF Leval 1 का कोर्स किस इंस्टीट्यूट से किए हैं और कितना परसेंटेज आपका है। तो दोस्तों NSQF Leval 1 का जो है इंस्टीट्यूट का नाम मांगा जा रहा है और जिस इंस्टीट्यूट का नाम आप यहाँ पर दीजिएगा, जब आप क्वालिफाई हो जाइएगा तो उस समय आपका वही इंस्टीट्यूट का नाम होना चाहिए। ऐसा नहीं अभी आप किसी इंस्टीट्यूट का नाम दे रहे हैं और बाद में आपका सर्टिफिकेट किसी अदर इंस्टीट्यूट से हो, तो बच के रहिएगा, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट, साथ में भर्ती से बाहर आपको निकाल दिया जाएगा। तो जो भी स्टूडेंट हमारे द्वारा, देख लीजिए भाई, हम सर्टिफिकेट बेच नहीं रहे हैं, हमारा सर्टिफिकेट बनने में टाइम लगता है, हम कोर्स आपको करवाएंगे। हमारे द्वारा यदि आप सर्टिफिकेट लीजिएगा तो हम आपको जो जेन्युइन तरीका है वह देंगे। कोर्स जो अवेलेबल है, जो कोर्स है, आपको ऑनलाइन कोर्स करना पड़ेगा। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों बनता है। जो भी स्टूडेंट हमारे द्वारा NSQF Leval 1 का सर्टिफिकेट बनवाना चाहते हैं।
एनएसडीसी से मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थान से, ट्रेनिंग संस्थान से, तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे WhatsApp चैनल का लिंक है, WhatsApp चैनल का लिंक है, जाके ज्वाइन हो जाइए, वहां पर हम अपना नंबर दे देंगे, आप हमसे बनवा सकते हैं। समझ गए दोस्तों। लेकिन एक चीज समझ लीजिए भाई, जो पेमेंट है, जो फी है कोर्स एडमिशन का, हम पहले लेंगे, पेमेंट पहले लेंगे, इसके बाद आपका ई के वाई सी करेंगे, रजिस्ट्रेशन करेंगे, रजिस्ट्रेशन के बाद आपको कोर्स में ज्वाइनिंग कर देंगे। लेकिन दोस्तों एक चीज समझ लीजिए, नोटिफिकेशन में लिखा है कि सर्ट यहाँ पर एक्सपेंस सर्टिफिकेट के बारे में नहीं बताया गया है कि कितने का होना चाहिए, कब का होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में बताया गया है कि एक दस दो हजार चौबीस से पहले का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए, जाति प्रमाण पत्र भारत सरकार का। लेकिन एक्सपेंस सर्टिफिकेट के बारे में नहीं बताया गया है कि ये कब का होना चाहिए। समझ के जो भी स्टूडेंट यदि बनवाना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। फी जो है वो लगेगा ही लगेगा। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में WhatsApp चैनल का लिंक है, जाके ज्वाइन हो जाइए, वहां पर हम अपना नंबर दे देंगे, वहां से आप बनवा सकते हैं। तो दोस्तों Online Apply का जो लिंक है वह एक्टिवेट कर दिया गया है। समझ गए दोस्तों, आप जाके Online Apply कर सकते हैं। समझ गए, यहाँ पर देखिए लॉगिन है, लॉगिन पे जाके जैसे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से Online Apply हो रहा है। समझ गए, Online Apply हो रहा है। जो नए अभ्यर्थी हैं पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन का लिंक आपकी ईमेल पर आएगा, फिर आपका Online Apply शुरू हो जाएगा। यहाँ पर एक्सपेंस सर्टिफिकेट अपलोड नहीं मांग रहा है, इंस्टीट्यूट का नाम मांगा जा रहा है। समझ गए, तो जो भी बनवाना चाहते हैं हमारे द्वारा, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में WhatsApp चैनल का लिंक है, जाके ज्वाइन हो जाइए, उसमें अपना नंबर दे देंगे। नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बेस्ट ऑफ लक दोस्तों।